Hello friends, welcome to literature with NEHA. आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा John Donne की फेमस poem है this is my play's last scene. ये पोएम ली गई है John Donne के फेमस पोइट्री कलेक्शन है होली सोनेट से डिवाइन मेडिटेशन से। ये पोएम एक होली सोनेट और ड्रामेटिक मोनोलॉग है। आगे इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इस पूरी पोएम के लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को, टाइटल को और थीम को। तो बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक देखिए। इसी के साथ ही शुरू करते हैं हम अपनी आज की पोएम। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे टाइटल के बारे में। तो टाइटल है this is my play's last scene, मतलब ये मेरे प्ले का लास्ट सीन है। इस पोएम में पोइट अपनी लाइफ को एक प्ले की तरह बताता है। तो मेरे प्ले का लास्ट सीन का मतलब है मेरी लाइफ का लास्ट टाइम। तो बेसिकली इस पोएम में पोइट अपनी लाइफ के लास्ट डेज के बारे में डिस्कस करता है। फर्स्ट लाइन है this is my play's last scene. Poet कहता है कि ये मेरे प्ले का लास्ट सीन है, मतलब ये मेरी लाइफ का लास्ट पीरियड है। Here heavens appoint my pilgrimage last meal. यहाँ पर अपॉइंट का मतलब है डिटरमाइंड और पिलग्रिमेज का मतलब है लाइफ की जर्नी। पोइट कहता है कि ये मेरी लाइफ का लास्ट टाइम है और अब हेवन भी ये डिटरमाइन कर चुका है, निश्चित कर चुका है कि मैं अपनी लाइफ की जर्नी के लास्ट मील पर हूँ, मतलब मरने वाला हूँ। And my race idly yet quickly run hath this last pace. Hath old English का वर्ड है, इसका मतलब है हैज या हैव। आइडियली का मतलब है यूजलेस। यहाँ पर पोइट अपनी लाइफ को एक रेस बता रहा है। पोइट कहता है कि मेरी रेस मतलब मेरी लाइफ बड़ी जल्दी से बीत गई जिसका मुझे पता भी नहीं चला और मैंने अपनी इस लाइफ में कुछ भी यूजफुल काम नहीं किया और अब ये मेरी लाइफ का लास्ट पेस है, मतलब लास्ट स्टेप है। पेस का मतलब है step. My span's last inch, span का मतलब है रेस। पोइट कहता है कि मैं अपनी लाइफ की रेस के लास्ट इंच पर हूँ। My minutes last point. Poet कहता है कि मेरी लाइफ की जो मिनट्स थी, मतलब मेरी लाइफ का जो समय था, उसका ये लास्ट पॉइंट है। तो बेसिकली यहाँ पर पोइट कहना चाहता है कि मैं अपनी लाइफ जी चुका हूँ और अब मैं अपनी लाइफ की लास्ट स्टेज में हूँ। And gluttonous death will instantly unjoint my body and soul.
गल्टन का मतलब होता है जिसकी भूख कभी शांत ना हो। पोइट यहाँ पर डेथ के लिए कह रहा है कि जब भूखी डेथ मेरे लिए आएगी तो अचानक से वो अनजॉइंट कर देगी, मतलब अलग अलग कर देगी मेरी बॉडी और मेरी सोल को। मतलब पोइट कहना चाहता है कि जब मेरी डेथ होगी तो मेरी सोल मेरी बॉडी से अलग हो जाएगी। And I shall sleep a space, और फिर मैं हमेशा के लिए सो जाऊंगा। But my ever waking part shall see that face. Ever waking part का मतलब है शरीर का वो हिस्सा जो कभी भी सोता नहीं है, मतलब सोल। माना जाता है कि सोल कभी भी मरती नहीं है और कभी भी सोती नहीं है। तो पोइट कहता है कि जब मेरी डेथ हो जाएगी तो मेरी सोल हेवन में चली जाएगी और हेवन में जाने के बाद मेरी सोल और गॉड का फेस टू फेस आमना सामना होगा। Whose fear already shakes my every joint. Poet कहता है कि जब मेरी सोल हेवन में चली जाएगी और वहाँ मेरी सोल का और गॉड का जब फेस टू फेस आमना सामना होगा तो उस पल का सोच कर के ही मेरी बॉडी का हर एक जॉइंट डर के कारण शेक कर रहा है, मतलब कांप रहा है। तो बेसिकली पोइट ने अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा पाप किए हैं, तो अब उसे डर है कि जब उसकी सोल हेवन में गॉड के पास जाएगी तो गॉड उसे क्या पनिशमेंट देंगे। Then as my soul to heaven her first seat takes flight. Heaven her first seat का मतलब है हेवन जो कि सोल का फर्स्ट और ओरिजिनल घर है। पोइट कहता है कि जब मेरी डेथ हो जाएगी तो मेरी डेथ के बाद मेरी सोल हेवन में चली जाएगी जो कि सोल का फर्स्ट और ओरिजिनल घर होता है। टेक्स फ्लाइट मतलब सोल उड़ जाएगी और ऊपर आसमान में चली जाएगी। And earth born body in the earth shall dwell. यहाँ पर अर्थ का मतलब है मिट्टी। पोइट कहता है कि जब व्यक्ति की डेथ हो जाती है और उसकी सोल हेवन में चली जाती है, उसके बाद मिट्टी से बना हुआ शरीर फिर से मिट्टी में मिल जाता है। So fall my sins that all may have their right. Bred का मतलब होता है पालना। इन लाइंस में पोइट कहना चाहता है कि सोल कभी भी पाप नहीं करती है, जो असल में पाप करता है वो है हमारी बॉडी। तो यहाँ पर पोइट कहता है कि जब मेरी डेथ हो जाएगी और मेरी सोल हेवन में चली जाएगी तो हेवन से मेरे सिंस नीचे गिरेंगे अपनी राइट प्लेस पर जहाँ पर वो पाले गए। मत-, मतलब हेवन से मेरे सिंस नीचे मेरे शरीर पर गिरेंगे।
And would press me to hell. Poet कहता है कि पोइट कहता है कि मेरे वो सिंस मुझे हेल तक धकेल कर ले जाएंगे। Impute me righteous thus purged of evil. Righteous का मतलब है वर्चुअस, पर्ग्ड का मतलब है मुक्ति। पोइट कहता है कि यहाँ पर पोइट गॉड से रिक्वेस्ट कर रहा है कि मैंने मेरी लाइफ में जो कुछ किया सो किया, लेकिन अब आप मुझे एक अच्छा और वर्चुअस इंसान बनाइए, आप मुझे मेरी बुराइयों से मुक्ति दिलाइए। एविल का एविल का मतलब होता है बुराई। For thus I leave the world the flesh and devil, ताकि मैं इस संसार को छोड़ सकूं और मेरा ये जो शरीर है जो कि अब अपनी बुराइयों के कारण डेविल बन चुका है, शैतान बन चुका है, इसे भी मैं छोड़ सकूं। तो ये थी हमारी आज की पोयम है this is my play's last scene. इस पोयम की थीम है fear of death and punishment. I hope आपको ये पोयम समझ में आ गई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू।